Hello everyone, welcome back to my channel. Viewers, आज के इस क्लास में हम लोग इंग्लिश के छोटे छोटे सेंटेंसेस, छोटे छोटे वर्ड्स को देखेंगे जिसे आप अपने डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। तो let us start. सबसे पहला यहाँ पे जो सेंटेंस है वो है it's okay. It's okay इसका मतलब होता है कोई बात नहीं। जैसे कि अगर आपको कहना है किसी से कोई बात नहीं तो आप कहेंगे it's okay. It's okay, कोई बात नहीं। नेक्स्ट है tell me. Tell me. Tell me का मतलब होता है मुझे बताओ। मुझे बताओ, टेल मी। मुझे बताओ, टेल मी। नेक्स्ट है सच गिफ्ट्स। सच गिफ्ट्स इसका मतलब होता है ऐसे तोहफे। सच गिफ्ट्स, ऐसे तोहफे। नेक्स्ट है वेरी फर्स्ट। वेरी फर्स्ट का मतलब होता है सबसे पहला। सबसे पहला, वेरी फर्स्ट। सच गिफ्ट्स, ऐसे तोहफे। टेल मी, मुझे बताओ। It's okay, कोई बात नहीं। अगला जो है वो है this one. This one का मतलब होता है ये वाला। अगर कोई चीज़ पास रखी है और आप कह रहे हैं कि ये वाला, ये वाला, तब आप कहेंगे this one. लेकिन अगर कोई चीज़ दूर रखी है और आपको कहना है कि वो वाला, ठीक है, वो चीज़ दूर है, तब आप डैट का इस्तेमाल करेंगे और आप कहेंगे डैट वन, वो वाला, डैट वन, वो वाला। ध्यान रखिएगा, दूर के लिए आप डैट का यूज़ करेंगे और पास के लिए आप दिस का इस्तेमाल करेंगे। This one ये वाला, डैट वन वो वाला। नेक्स्ट है फॉर मी। फॉर मी यानी कि मेरे लिए। फॉर मी का मतलब होता है मेरे लिए। जैसे कि अगर आपको कहना है क्या तुम मेरे लिए टैक्सी बुलवा दोगे, तो मेरे लिए के लिए आप कहेंगे फॉर मी। उसी तरह से फॉर you यानी कि तुम्हारे लिए, फॉर you तुम्हारे लिए। अगला है अगर आप कह रहे हैं कि ओनली फॉर you, यहाँ पे आपने फॉर you के आगे ओनली लगा दिया है। ओनली का मतलब होता है सिर्फ। ओनली फॉर you यानी कि सिर्फ तुम्हारे लिए। अगर आपको सिंपल कहना है कि तुम्हारे लिए, ये तुम्हारे लिए है, तो आप कहेंगे फॉर you. लेकिन अगर आपको ये कहना है ये सिर्फ तुम्हारे लिए है, तब आप कहेंगे ओनली फॉर you. Next है विदाउट you. Without you का मतलब होता है तुम्हारे बिना, तुम्हारे बिना। विदाउट you, तुम्हारे बिना ये नहीं हो सकता। विदाउट you, तुम्हारे बिना। नेक्स्ट है लाइक you. Like you का मतलब होता है तुम्हारे जैसा, तुम्हारे जैसा, like you. Just like you का मतलब हो जाएगा बिल्कुल तुम्हारे जैसा, बिल्कुल तुम्हारे जैसा। Just like you, just like you, बिल्कुल तुम्हारे जैसा। अगला सेंटेंस है do it. Do it इसका मतलब होता है इसे करो। जैसे कि अगर किसी को कहना है कि इसे करो, इसे करो, कोई होमवर्क है आपको कहना है इसे करो, तो इसके लिए आप कहेंगे do it, do it, इसे करो। लेकिन अगर आप do it के साथ फास्ट ऐड कर देंगे वर्ड, तो बन जाएगा do it fast. इसका मतलब हो जाएगा इसे जल्दी करो। जैसे कि अगर आप कह रहे हैं इसे जल्दी करो तो आप कहेंगे do it fast, Do it fast, इसे जल्दी करो। लेकिन अगर आपको सिर्फ यही कहना है कि इसे करो तो आप कहेंगे do it. उसी तरह से take a bite. Take a bite का मतलब होता है एक निवाला ले लो। टेक अ बाइट, एक निवाला ले लो। या फिर अगर आपको कहना है कि एक घूंट पी लो तो आप कहेंगे take a sip. Take a sip, एक घूंट P low, take a sip. Next है ahead of me. Ahead of me इसका मतलब होता है अहेड ऑफ मी यानी कि मेरे आगे। अहेड ऑफ मी, यहाँ पे मी जुड़ा है तो मी का मतलब मेरे, ठीक है। अहेड ऑफ मी यानी कि मेरे आगे, अहेड ऑफ मी मेरे आगे। लेकिन अगर हम मी को हटा करके ऑल लगा देंगे तो बन जाएगा अहेड ऑफ ऑल, इसका मतलब हो जाएगा सबसे आगे, ठीक है। अहेड ऑफ ऑल सबसे आगे, अहेड ऑफ मी मेरे आगे। उसी तरह से अब हम लोग मी और ऑल को हटा करके यू लगा देंगे तो बन जाएगा अहेड ऑफ you यानी कि तुमसे आगे, अहेड ऑफ you तुमसे आगे। उसी तरह से अहेड ऑफ अस यानी कि हमसे आगे, अहेड ऑफ अस हमसे आगे, अहेड ऑफ you तुमसे आगे, अहेड ऑफ ऑल सबसे आगे, अहेड ऑफ मी मेरे आगे। अगला जो वर्ड है वो है don't fight. Don't fight, जैसे कि अगर आपको।